हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग। आज हम लोग स्टार्ट करने वाले Computer Vision, ठीक है। Computer Vision is more about logic. आप इस चैप्टर को मैं एक टिप देता हूँ, अच्छे से लॉजिकली समझ लोगे ना, इससे सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। और आपने देखा भी होगा, नोटिस भी किया होगा कि, अ, AI में जो, अ, कुछ जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है जिनमें लोगों को दिक्कत हो रही है, मैंने सुना, वो ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस जो हैं वो सारे क्वेश्चंस बेसिक क्वेश्चंस है, जो कि आप अगर चीज़ों को समझते भी हो ना तो भी आंसर कर सकते हो। तो it's not about कि आपको सब कुछ रटना है, आप बस अच्छे से कॉन्सेप्ट को समझ लो, और उसके लिए मैं यहाँ पर बैठा हुआ हूँ। तो चीज़ों को समझते हैं और आगे चलते हैं, right. Let's understand the syllabus first, क्योंकि अगर सिलेबस आपके दिमाग में बस जाएगा तो आप ईजिली कोई भी चैप्टर को समझ सकते हो। तो यहाँ पर Computer Vision दो पार्ट्स में है, ठीक है। प्रैक्टिकल पार्ट आपका स्कूल ने कंडक्ट कर लिया होगा, ओके, उसमें मोस्टली उन्होंने इस पार्ट से पूछा होगा, ये पार्ट उन्होंने लीव कर दिया होगा because CBSE also suggest कि ये थोड़ा एडवांस पार्ट है, इसको छोड़ दो, ओके। अ, बाकी स्कूल्स पर डिपेंड करता है। तो हम लोग जो पार्ट कवर करने वाला है वो हो रहा है थियरी पार्ट कवर करने वाला है। थियरी पार्ट में हम लोग क्या देखेंगे, सबसे पहले introduction to computer vision, main part ये वाला है, ठीक है, applications of computer vision, and then ये पार्ट आपको थोड़ा सा तंग कर सकता है, बट इसको हम लॉजिकली समझेंगे और चीज़ें बहुत ही ज़्यादा क्लियर होने वाली है, राइट। बहुत मज़ा आने वाला है इस चैप्टर में, क्योंकि बहुत सारी अच्छी चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी। तो बेसिकली Computer Vision का मतलब क्या है? Computer Vision is another domain of AI, right, third domain of AI. हमारे पास तीन डोमेन थे, पहला था डेटा, ठीक है, सेकंड था natural language processing, and third domain is computer vision. तो इस थर्ड डोमेन में हम लोग क्या सीखते हैं, हमने मशीन को एक ह्यूमन लाइक बनाना है। AI का मतलब तो वही है। तो ह्यूमन लाइक बनाने के लिए हमको क्या होना चाहिए, एक तो नेचुरल लैंग्वेज को समझना चाहिए, वो एनएलपी में सीख लिया हमने, वो हमने मशीन को एनएलपी में सिखा दिया। अब दूसरी चीज़ हमको देखना भी तो है चीज़ों को, देख की चीज़ों को समझना, ये भी एक ह्यूमन की कैपेबिलिटी है, तो वो मशीन को देनी पड़ेगी ना। तो उसके लिए हमें Computer Vision इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा। जो भी चीज़ें related, uh, anything which is related to processing the visual data, it's the task of computer vision, okay. आगे देखते हैं कि Computer Vision को हम कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं, एक मशीन को Computer Vision देने से हमें क्या क्या फ़ायदे मिल सकते हैं। पहली चीज़ फेशियल रिकॉग्निशन, ये बहुत जगह यूज़ होती है, जैसे अटेंडेंस सिस्टम्स में। इवन, uh, आप कहीं पर भी किसी अच्छे ऑफिस में देखोगे या फिर कहीं पर भी स्कूल, बहुत सारे स्कूल्स में भी इम्प्लीमेंटेड है कि आप, uh, क्लास में एंटर करने से पहले अपने अटेंडेंस सिस्टम लगा, अपना अटेंडेंस दे सकते हो by just looking at the device which is installed near the gate, right. वहाँ से आपका जो फेशियल डेटा है, आपकी फेशियल डायनामिक्स है, वो सारी उधर सेव्ड होती है, तो वहाँ से आप चीज़ ये कर सकते हो। दूसरा विजिटर लॉग, अब आपकी फेशियल डायनामिक्स सेव होगी तो बता सकते हैं कि अच्छा आज ललित, अ, ने इतने टाइम पे क्लास में एंट्री मारी है। अगर क्लास में थोड़ा सा लेट हुआ या फिर एबसेंट है तो वो अपने आप मैसेज जा सकता है। ये एक सिस्टम हम बना सकते हैं, राइट।
Next is home security. Obviously अगर आप किसी को नहीं जानते हो और वो आपके सिस्टम में फीड नहीं है वो डेटा, तो आपको या तो फ़ोन पे एक मैसेज आ सकता है। ऐसे ऐसी चीज़ें हम छोटी छोटी चीज़ें कर सकते हैं जस्ट बाय फेशियल रिकॉग्निशन को यूज़ करके, राइट। ये एक इम्प्लीमेंटेशन था। नेक्स्ट फेस फिल्टर्स, इसको तो आप सब लोग अच्छे से जानते ही होंगे। जैसे कि यहाँ पर एक बहुत अच्छे से कलाकारी की है फेस फिल्टर्स को लेके, ओके, जिसको पता है कि इमेज किसकी है, जैसे एक बार कमेंट में मेंशन करना, राइट। सो फेस फिल्टर्स में क्या होता है, फेस फिल्टर्स में आपके फेस के फीचर्स को अंडरस्टैंड किया जाता है और most important examples we know Instagram and Snapchat. यहाँ पर फेशियल डायनामिक्स को अंडरस्टैंड करते हैं, उसको फिर एल्गोरिदम्स में लगा के आपको जो जो चेंजेस करने हैं आप इजीली कर सकते हो। Once the machine understands the data, उसके बाद आप कोई भी सिलेक्टेड फिल्टर्स अप्लाई कर सकते हो, right. Now one of the most important examples would be the Google search, ठीक है। गूगल सर्च में क्या होता है, अब नॉर्मल टेक्सचुअल सर्च तो करते ही हैं, बट यहाँ पर जब हम इमेज सर्च की बात कर रहे हैं वो Computer Vision यूज़ करते हैं। कैसे? आपने इमेज डाली तो उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स को अंडरस्टैंड करेंगे, इमेज के फीचर्स को अंडरस्टैंड करेंगे, ठीक है, और वो फीचर्स फिर अंडरस्टैंड करके बाकी डेटाबेस में देखेंगे कि अच्छा इस फीचर से रिलेटेड कोई इमेज है क्या। जैसे कि आपने आपने गूगल लेंस के बारे में सुना होगा, वो ज़्यादा बेटर एग्जाम्पल है अगर हम इसका ले तो। गूगल लेंस क्या करेगा, आप कोई भी अगर आपके पास कोई अच्छी शर्ट है, आप चाहते हो कि मुझे एक और ऐसी शर्ट चाहिए, तो आप उस शर्ट की इमेज खींच सकते हो। It will tell you the price और उसके बारे में, या तो कोई शॉप अवेलेबल है जहाँ पर नियरेस्ट शॉप जिसमें ये अवेलेबल है ये प्रोडक्ट, वो भी चीज़ें बता सकता है, है ना। तो ये क्या करता है, इमेज फीचर को अंडरस्टैंड करता है, बाकी अपने डेटाबेस में सर्च करता है कि ऐसी कोई इमेज और है क्या, या फिर इमेज से टेक्स्ट को एक्सट्रैक्ट भी कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें हम लोग इसमें इम्प्लीमेंट करते हैं, ठीक है। गूगल सर्च में इम्प्लीमेंट होता है, मोर ओवर गूगल लेंस में इम्प्लीमेंट होता है, ओके। तो मैक्स ये ये पॉइंट हम लोग एनालाइज करते हैं, maximizes data search on Google search engine. मतलब नॉर्मल सर्च में हमारे पास कैपेबिलिटीज़ क्या क्या थी टेक्सचुअल डेटा को एनालाइज करने की, बट अगर हमें मैक्सिमाइज करना है गूगल में सर्चेस को, तो उसके लिए हमें इवन मोर डेटा टाइप्स को भी इंक्लूड करना पड़ेगा, for example the image, okay. तो यहाँ पर हमने ये वाला डेटा टाइप भी इंक्लूड कर लिया। रिटेल शॉप्स में कैसे यूज हो सकता है, not more of in India but foreign में तो ये बहुत अच्छे से इंप्लीमेंट हो रहा है, जहाँ पर शॉपकीपर्स नहीं होते हैं, only the A I enabled systems क्या करते हैं, लोगों को ट्रैक करते हैं, इवन उनके मूवमेंट्स को ट्रैक करते हैं, ओके। इन्वेंट्री मैनेजमेंट वहाँ पर रिटेल शॉप्स में वो भी AI के Computer Vision के द्वारा किया जाता है। कैसे? वो अंडरस्टैंड करता है कि कैसे कितना स्टॉक वहाँ पर प्रेजेंट है और कितने लोग उसे पर डे यूज़ कर रहे हैं, तो उसके हिसाब से आपको सजेस्ट करेगा कि नहीं मेरे को ये स्टॉक और चाहिए करके, या फिर कितना स्टॉक यूजेस हो रहा है और कितना एक्चुअल में रिमेनिंग है। इस चीज़ों को एक्यूरेटली एस्टिमेट करने में कैमरा या फिर Computer Vision बेसिकली हमें हेल्प करेगा, ठीक है ना। बहुत ही बेसिक चीज़ है ये। Now coming to self driving cars, ये ऑटोनोमस जो व्हीकल्स होते हैं ना, इनमें मेन जो फंडामेंटल पार्ट होता है वो Computer Vision का होता है। मतलब Computer Vision ही इनके पीछे एक्चुअल काम करता है। अच्छा सर, Computer Vision क्या काम करता है इनके पीछे? तो Computer Vision इनके पीछे ये तीन मेजर स्टेप्स को कंसर्न करता है। ओके, और ये एग्जाम में एज इट इज़ भी आ जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। क्यों? क्योंकि एक प्रोसेस के बारे में बता रहा है कि actually computer vision self driving cars में इंप्लीमेंट हो कैसे रहा है। ओके, तो इससे थोड़ा सा समझ लेते हैं। ऑब्जेक्ट आइडेंटिफिकेशन, जैसे अगर हम एक एग्जांपल है टेस्ला की कार है, आप टेस्ला की कार में बैठ के जा रहे हो, आपने देखा भाई साइड में सामने से एक कार आ रही है, तो Computer Vision का सिस्टम आपने ऑन कर दिया कि भाई ऑटो पायलट पे हम बैठेंगे, अपन तो एकदम लेटे हुए हैं, ऑटो पायलट चलाएगा कार को। तो ऑटो पायलट अब क्या करेगा, ऑब्जेक्ट को आइडेंटिफाई करेगा, अच्छा एक सामने से एक गाड़ी आ रही है, ठीक है, अब वो आइडेंटिफाई कर लिया, अब उसके बाद नेविगेट करना पड़ेगा उस हिसाब से, ठोक थोड़ी देगा सीधे जाके, साइड में जाना पड़ेगा ना। तो अब वो कार को देखा उसने और साइड से निकलने का एक नेविगेशन प्लान बना लिया अपने सिस्टम में। अब क्या करना है, नॉर्मली ऑब्जेक्ट को आइडेंटिफाई किया, नेविगेट किया, अब वो चीज़ों को कंटिन्यूसली करना है इसे, ठीक है, it keeps monitoring the environment. Okay, वो चीज़ें भी करना ज़रूरी है, राइट। ऑब्जेक्ट को आइडेंटिफाई करना है, नेविगेट करना है एंड देन एनवायरनमेंट को मॉनिटर करना है, और ये पूरी साइकिल चलती ही रहती है, ठीक है। ये सारी चीज़ें एक साथ होती ही रहती हैं, इट्स नॉट कि पहले ये फिर ये फिर, ये सारी चीज़ें एक साथ होती हैं, ठीक है, तभी एक AI machine self driving car work कर पाती है। और ये हम तो बहुत बेसिक चीज़ पे समझ रहे हैं, वहाँ पर बहुत डिटेल में चीज़ें होती हैं। Now let's move on to medical imaging. Medical imaging मतलब हमने एम आर आईज देखे होंगे, ठीक है, ये बेसिकली उसी चीज़ के बारे बारे में है। एम आर आई मतलब मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, हम लोग फुल बॉडी स्कैन कर लेते हैं और वो body scan actually two D image आती है, टू डी स्कैन्स आते हैं, वो मैग्नेटिक फील्ड्स वहाँ पर इंट्रोड्यूस की जाती है और वहाँ से पूरा स्कैन होता है, कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है। तो उसको हम लोग Computer Vision कैसे यूज़ करते हैं, अब जैसे ही वो टू डी स्कैन्स आए, हमारे पास ब्रेन का स्कैन आएगा, अलग अलग बॉडी पार्ट्स का स्कैन आएगा, अब Computer Vision मॉडल उन सारे स्कैन को एनालाइज करके एक थ्री डी मॉडल बना के दे देता है, और वो इंटरैक्टिव थ्री डी मॉडल में आप क्या कर सकते हो, डायसेक्शंस बना सकते हो और एक एक पार्ट को अच्छे से स्टडी कर सकते हो, और ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होता है उस इमेज को एक्चुअल में अंडरस्टैंड करने के लिए, जो कि डॉक्टर्स को बहुत हेल्पफुल लगता है। तो ये टूल एक्चुअल में बहुत हेल्पफुल प्रूव होता है डॉक्टर्स के लिए। तो यहाँ पर कौन सा कंसेप्ट यूज़ हो रहा है, अगेन Computer Vision का कॉन्सेप्ट यूज़ हो रहा है। Next moving on to Google Translate. अच्छा सर एक एक डाउट है, ये वर्ड सुनते ही मेरे को लग रहा है हमने पहले तो ये कवर कर लिया है, हाँ राइट, हमने पहले ही एनएलपी में कवर किया है।
अच्छा, फिर ये यहाँ पर क्यों है? तो देखो एनएलपी में हमने जो कवर किया वो गूगल ट्रांसलेट की टेक्स्ट टेक्सचुअल डेटा को एनालाइज करने की कैपेबिलिटीज़ को बता रहा था। पर यहाँ पर हमारे पास, जैसे कि गूगल के पास लिमिटेड डेटा टाइप्स थोड़ी है, हमारे पास तो बहुत सारे डेटा टाइप्स है। इमेज को तो मतलब टेक्स्ट को तो अंडरस्टैंड करता है ये, साथ में इमेज को भी अंडरस्टैंड करता है। तो यहाँ पर हम वो इमेज वाला पार्ट लेके आ रहे हैं गूगल ट्रांसलेट ऐप का। मतलब आपने सीधे एक पेज की फोटो खींची और उसको कैसे ट्रांसलेट करके गूगल उसे कन्वर्ट कर देता है in the another language which you want. तो उस कैपेबिलिटी को हम यहाँ पर Computer Vision में इंक्लूड कर रहे हैं एज एन एप्लीकेशन। एक इंपॉर्टेंट वर्ड यहाँ पर यूज़ हुआ है, ये एग्जैक्टली एक इस पर शायद कभी क्वेश्चन आया था कुछ ईयर्स पहले, जिसमें उन्होंने पूछा था what is O C R, full form of O C R. तो ये याद रखना, O C R is optical character recognition. अब ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकग्निशन क्या होता है, ये आपने बहुत बार यूज़ किया है। अगर किसी ने यहाँ पर फोटो स्कैन किया होगा एडोब स्कैन में, तो वहाँ पर वो बोलता भी है 25 पेजेस तक ही वैलिड है सिर्फ O C R, O C R is valid till 25 pages. Okay, इसका मतलब क्या हुआ, जो आप इमेज खींच रहे हो उसको हाईलाइटेबल टेक्स्ट में कन्वर्ट करना, या तो वो कैरेक्टर्स क्या क्या है उनको अंडरस्टैंड करना, ये एक फ्री प्लान पे नॉर्मली 25 पेजेस तक ही चलेगा। ये यहाँ पर आ, इसका मतलब ये हुआ, ठीक है। ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकग्निशन का मतलब ही है कि कैरेक्टर्स को अंडरस्टैंड करना from the image itself. Okay, so यहाँ पर हमने एप्लीकेशन सारे कवर कर लिए हैं। ये एक इंपॉर्टेंट मेजर पार्ट हमारा Computer Vision का कंप्लीट हो सकता है। अब एक नेक्स्ट चैप्टर आ रहा है Computer Vision के अंदर, that is the task in computer vision. इसके अंदर अब सारे टॉपिक्स आएंगे। ये दो पार्ट्स में ही था Computer Vision, ये दूसरा पार्ट है उसका। अब यहाँ पर आपको चीज़ों को थोड़ा अच्छे से समझना है, क्योंकि पिछले वाला पार्ट तो आपने पहले से पढ़ रखा था, ऑलमोस्ट सारी चीज़ें आपको पता थी। ये पार्ट नया है। Computer Vision बेसिकली कुछ पर्टिकुलर टास्क पे वर्क करता है, ठीक है, और वैसे ही उन्हीं टास्क पे चलते हुए कैसे एनालिसिस करनी है वो उन टास्क पे डिपेंड करता है। हम इसे एक कंपनी के प्लान की तरह समझ सकते हैं। मतलब जैसे कि आप फ़ोन पे रिचार्ज प्लान्स खरीदते हो तो उनमें कुछ कुछ फीचर्स होते हैं, वैसे हम इसे प्लान की तरह समझ सकते हैं। जैसे मैं suppose I am going to this company, एक Computer Vision की कंपनी है, मैं वहाँ जाके उनके कुछ फीचर्स मेरे को चाहिए, ठीक है, मेरे को एक मॉडल चाहिए उनका Computer Vision का, तो उन्होंने हमें प्लान बताया कि दो प्लान है सर, एक सिंगल ऑब्जेक्ट्स के लिए, एक मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स के लिए। तो मैंने बोला अच्छा मुझे तो सिंगल ऑब्जेक्ट्स के लिए चाहिए। तो वो बोलेगा ठीक है, सिंगल ऑब्जेक्ट्स में आपको दो चीज़ें मिलेंगी, एक क्लासिफिकेशन वाला मॉडल मिलेगा, एक क्लासिफिकेशन प्लस लोकलाइजेशन मिलेगा। अब हमको तो इतना पता नहीं था कि क्या था ये सब चीज़ें, पर उन्होंने बोला कि सिंगल ऑब्जेक्ट में मिलेगा और मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स में ऑब्जेक्ट डिटेक्शन और इंस्टेंट सेगमेंटेशन वाला ऑब्जेक्ट मिलेगा, ये मॉडल मिलेगा। तो बेसिकली हमारे पास चार ऑब्जेक्ट हो गए, चार मॉडल्स हो गए जो उन्होंने हमें बताया, और वो दो कैटेगरीज में उन्होंने मॉडल बताया, एक सिंगल के लिए, एक मल्टीपल के लिए। अब देखते हैं क्या मॉडल्स बताए उन्होंने। पहला मॉडल जो उन्होंने दो मॉडल्स बताए सिंगल ऑब्जेक्ट्स के लिए, वो थे क्लासिफिकेशन और क्लासिफिकेशन प्लस लोकलाइजेशन, ठीक है। तो पहला मॉडल हम समझते हैं, इसमें जो पहला पार्ट है क्लासिफिकेशन। तो उन्होंने बोला कि क्लासिफिकेशन में क्या होता है ना, आप बेसिकली एक अगर आ, मेरे पास पहले से ही pre defined set of categories होंगी, कि जैसे कि मैंने बता दिया मेरे पास एनिमल्स के कैटेगरीज होंगी, कैट, डॉग, डक, ये सारी चीज़ें। ओके, तो अब क्या होगा, अगर आप किसी इमेज में सिंगल ऑब्जेक्ट होना चाहिए, ऐसा नहीं कि बहुत सारे, क्योंकि आपने प्लान कौन सा लिया था, सिंगल ऑब्जेक्ट वाला, तो सिंगल ऑब्जेक्ट में ही ये दो चीज़ें होती हैं। ओके, यहाँ पर क्या बोला है, सिंगल ऑब्जेक्ट आप दिखाओ या तो एक डॉग की फ़ोटो दिखाओ, कैट की दिखाओ, तो आप हम क्या बोलेंगे, नीचे बता देंगे, लेबल कर देंगे उसको एज अ कैट और अ डॉग। ठीक है, बस इतना काम है हमारा, सिर्फ लेबल करेंगे। We will label the data according to the category which was already provided to us. ये उन क्लासिफिकेशन मॉडल का काम है। पर ये सेकेंड प्लान जो है इसमें उसका क्या काम है, ये फर्स्ट प्लान हो गया, ये सेकेंड प्लान हो गया। सेकेंड प्लान का क्या काम है, क्लासिफिकेशन प्लस लोकलाइजेशन। अब लोकलाइजेशन यहाँ पर हमें समझ में आ रहा है, क्लासिफिकेशन तो वही चीज़ हो गई जो यहाँ पर इन्होंने किया, कैट के बारे में बता दिया कैट है। लोकलाइजेशन मतलब क्या है, लोकलाइजेशन मतलब लोकेशन बताना। ठीक है, ये जो ऑब्जेक्ट है हमने डिटेक्ट किया कि ये कार, ये कैट है, तो कैट कहाँ पर है, उसकी location in the image, finding the location of an object in the image is localization. तो ये दो चीज़ें हमने देखा सिंगल ऑब्जेक्ट वाले प्लान में, तो ठीक है बहुत बेसिक सी चीज़ है, पर बेसिकली मुझे क्या करना था ना, मुझे तो टेस्ला कार में अपना मॉडल इंप्लीमेंट करना था, पर उसमें तो सिंगल ऑब्जेक्ट नहीं होगा, उसमें तो बहुत सारी कार होंगी। तो अब उस चीज़ के लिए मैं क्या करूँगा, मल्टीपल ऑब्जेक्ट वाले प्लान को देखूंगा। अब मल्टीपल ऑब्जेक्ट वाले प्लान में क्या हो रहा है, लेट्स सी. इसमें दो चीज़ें अगेन हमको प्रोवाइड की गई हैं, एक बेसिक ये ऑब्जेक्ट डिटेक्शन का प्लान है, दूसरा इंस्टेंस सेगमेंटेशन का। अब हम इन इमेजेस को देख के थोड़ी चीज़ें समझ पा रहे हैं कि हाँ ठीक है, ऑब्जेक्ट डिटेक्शन में क्या हो रहा है, बेसिकली वही लोकलाइजेशन वाला पार्ट प्लस क्लासिफिकेशन दोनों मिक्स करके मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स के लिए लगा दिया, मतलब identifying the instances of an object. Remember it's not instance segmentation, हम ये ऑब्जेक्ट डिटेक्शन के बारे में बात कर रहे हैं, उसमें मैं ये वर्ड यूज़ कर रहा हूँ इंस्टेंसेस। इंस्टेंसेस का मतलब एक पर्टिकुलर केस, ठीक है, इस केस में कितनी सारी चीज़ें, फॉर एन पर्टिकुलर इंस्टेंस हम ये सारे इसमें जितने भी ऑब्जेक्ट्स हैं उन सबको डिटेक्ट कर रहे हैं और उनको कैटेगराइज कर रहे हैं कि ये कैट है, ये डॉग है, ये डक है, ये सारी चीज़ें हमने क्या कर दिया, क्लासीफाई कर दिया। ओके, और उनको लोकलाइज कर दिया, मतलब उनकी लोकेशन बता दी कि अच्छा ये रहा, ये ऑब्जेक्ट का नाम क्या है, ये डॉग है, ये डक है, ये कैट है, ये सारी चीज़ें हमने बता दी। तो बेसिकली ये क्या हो गया, ऑब्जेक्ट डिटेक्शन में हो गया। बट इंस्टेंस सेगमेंटेशन में भी सेम ही चीज़ हो रही है। अब देखो यहाँ पर भी क्या हो रहा है, ये डक है, ये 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 डॉग है, ये डक है, ये कैट है, ये सारी चीज़ें उसने क्या कर दिया, हाईलाइट। बट एक चीज़ आप ये इमेज से देख कर ही बता रहे होगे कि डिफरेंस क्या है, ये थोड़ा और प्रिसाइज लग रहा है, है ना। तो हाँ यही अगर हम एक नॉर्मल लेमैन लैंग्वेज में बोले तो हाँ यही डिफरेंस है कि थोड़ा सा और प्रिसाइज हो गया। बट बेसिकली इसका डिफरेंस ये होता है कि जो इंस्टेंस सेगमेंटेशन होता है that works on more precise understanding of the objects, मतलब वो नॉर्मल इमेज में बैकग्राउंड और अदर ऑब्जेक्ट से, एक ऑब्जेक्ट को दूसरे ऑब्जेक्ट से बहुत डिटेल में at a pixel level differentiate करने की कैपेबिलिटीज रखता है। मतलब एक पिक्सल तक वो अंडरस्टैंड करता है कि अच्छा ये पिक्सल की अंडरस्टैंडिंग जितना भी मैंने ट्रेनिंग लिया था, ट्रेनिंग सेट से जितने भी सारी चीज़ें सीखी थी, तो ये पिक्सल और उस पिक्सल में ये डिफरेंस है कि ये दोनों ऑब्जेक्ट डिफरेंट है, तो उनको लोकलाइज कर देता है। और एकदम एट एन पिक्सल लेवल आप देखो कि कितना डिटेल में एक ऑब्जेक्ट को लोकलाइज किया, तो पर्टिकुलर इंस्टेंस में ऐसे ऑब्जेक्ट्स को लोकलाइज कर देता है। और यहाँ पर ऑब्जेक्ट सेगमेंटेशन, ऑब्जेक्ट डिटेक्शन में क्या होता है, it detects the object but it does not separates the boundaries of another objects with that particular object at a pixel level. ठीक है, अब इसको थियरी में देख लेते हैं कैसे, हमने समझ लिया हमारे पास कॉन्सेप्ट है, बट उसे कैसे फ्रेम करना है वो देखते हैं। Image classification problem is the task of assigning an input image one label. जैसे हमने देखा था, इसको एक लेबल प्रोवाइड करना क्लासिफिकेशन में आता है। ठीक है, from a fix set of categories, जैसे डॉग, कैट या एनिमल्स की कैटेगरी पूरी ले ली हमने, तो वैसा। Okay, core problem in computer vision with large variety of practical application. Obviously हमने ये बहुत ज़्यादा यूज़ किया है। ओके, एक ऑब्जेक्ट को आइडेंटिफाई करना ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है in class in computer vision. ठीक है, classifying an object is very important. Then in classification localization involves identifying the object and image with its location in the image. Okay, location भी आइडेंटिफाई करना है और ऑब्जेक्ट भी आइडेंटिफाई करना है। ओके, एंड ये दोनों क्या थे, सिंगल के लिए थे। नेक्स्ट, क्लासिफिकेशन तो बेसिकली एक वाइड कॉन्सेप्ट है जो हम बता रहे हैं, बट यहाँ पर हम लोग क्या डिस्कस कर रहे हैं, इसे सिंगल ऑब्जेक्ट्स के लिए यूज़ कर रहे हैं। और क्लासिफिकेशन को ही हम मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स के लिए यूज़ कर रहे हैं तो वो क्या बन जाएगा, ऑब्जेक्ट डिटेक्शन। ठीक है, तो ऑब्जेक्ट डिटेक्शन क्या हो गया, it is a process of finding instances of real world objects such as faces, bicycles and all the things etcetera. ठीक है, ये सारी चीज़ों के इंस्टेंस फाइंड करना। ओके, यहाँ पर क्या होता है कि फीचर्स को एक्सट्रैक्ट करते हैं और फिर आइडेंटिफाई करते हैं ऑब्जेक्ट की कैटेगरीज, जो ये हमने चीज़ें अभी समझी थी वही चीज़ों को ये बता रहा है। तो इंस्टेंस सेगमेंटेशन जो हमने देखा था कि डिटेक्ट करना है और डिटेल में एट अ पिक्सल लेवल। तो यहाँ पर ये वाली लाइन इंपॉर्टेंट है कि अ सेगमेंटेशन एल्गोरिदम, मतलब इस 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 पर्टिकुलर इस पर्टिकुलर फीचर का एल्गोरिदम कैसे काम करता है, this is known as a segmentation algorithm. And segmentation algorithm takes an image as input. Image input में क्या लिया था आप खुद ही सोचो, इमेज को इनपुट लिया था ना, उसके बाद ही तो उसने ऐसे बाउंड्रीज एकदम बना के रख दी थी। यहाँ पर देखो ना, ये इमेज को इनपुट लिया था और ये फिर आपको ये बाउंड्रीज बना के दे दी थी। ऑब्जेक्ट डिटेक्शन में तो बस ये नॉर्मली क्लासीफाई करके दे दिया था। तो यहाँ पर images and input and outputs collection of regions, collection of regions और सेगमेंट्स हम बोलते हैं। वो पर्टिकुलर रीजन्स को एकदम पिक्सल लेवल पे, ये वर्ड इंपॉर्टेंट है ये क्योंकि इसी में से हमने निकाला है जो CBSE की फैसिलिटेटर है कि Particular at an pixel level वो क्या कर सकता है, दो ऑब्जेक्ट्स को डिफ्रेंशिएट कर सकता है, राइट। बहुत ही ईजी था ये समझने में, बस एक दो बार और पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा। अब Computer Vision की हम बात कर रहे हैं, इमेजेस के बारे में बहुत सारी चीज़ें हमने बात किया, बट एक्चुअल में चीज़ें वर्क कैसे करती है at an image level, image कैसे बनती है, कंप्यूटर से कैसे समझता है, ये चीज़ें हम लोग समझने वाले हैं बहुत ही अच्छे से। How do they display images on the screen, ये समझेंगे। How do the computers store the images, ये भी समझेंगे, ठीक है। पिक्सल्स वगैरह के बारे में देखेंगे। एंड इमेजेस बनती किससे, ऑब्वियसली पिक्सल से बनती है इमेजेस। तो let's talk about pixels first. एक इमेज को अगर आप जूम करके देखोगे, ओके, तो वो पिक्सल से बनी होती है। अभी पिक्सल्स ये आप देख पा रहे हो ना, ये एक एक पिक्सल है। हर पिक्सल का एक पर्टिकुलर कलर होता है, बट हम एक नॉर्मल इमेज को देखते हैं तो हम उसे एक ग्रेडियंट देखते हैं, मतलब उसमें बहुत सारे कलर एक साथ होते हैं, हम ये नहीं देखते कि एक ही कलर है। आप पिक्सल लेवल पे देखोगे तो एक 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 पिक्सल का एक ही कलर मिलेगा, राइट। तो पिक्सल का मतलब क्या हो, तो पिक्सल का मतलब क्या होता है, it is an element of an image, okay, it is an element of a picture. So picture element is a pixel, simple, okay. Again pixel is the smallest unit of information for a photograph. एक इमेज का स्मॉलेस्ट इंफॉर्मेशन क्या हो सकता है, एक पिक्सल होता है। आप देख सकते हो ना, एक स्मॉलेस्ट, आप एक पिक्सल ले रहे हो तो पिक्सल में क्या हो रहा है, एक एक ही कलर मिल रहा है ना, तो वो सारे पिक्सल्स को मिला के एक इमेज बन रही है। अब जितने ज़्यादा पिक्सल उतनी क्लैरिटी, वो सारी चीज़ें हम देखेंगे। पिक्सल हमने नॉर्मली स्क्वायर टाइप्स तो आप लोगों को पता ही होगा, ओके, और ये राउंड टाइप भी होते हैं पिक्सल्स। पिक्सल्स आपने पता है कहाँ पर देखा होगा, अगर किसी ने Minecraft, if someone watches Minecraft और किसी ने माइनक्राफ्ट खेला है तो उसमें क्वालिटी uh, कम होने की वजह से, मीन्स ग्राफिक्स वैसे होने की वजह से आपको एक एक पिक्सल दिखता है, ठीक है। तो that is actually a pixel, right. Pixel is not three D thing, it is a two dimensional thing. हम पिक्सल से एक थ्री डी इमेज बना सकते हैं, but pixel is not not a three D thing. Again an important line, pixel approximate the actual image, मतलब जो एक्चुअल इमेज है उसके बारे में अप्रॉक्सीमेट डेटा पिक्सल्स प्रोवाइड करता है, ठीक है। और पिक्सल्स जितने ज़्यादा होंगे उतना ज़्यादा हम एक इमेज को रिजेंबल कर पाएंगे, ओके। वही माइनक्राफ्ट वाला एग्जांपल है, तो जितना ज़्यादा आपकी अच्छी ग्राफिक्स होती है ना, आप बोलते हो ना ज़्यादा ग्राफिक्स मतलब रियलिस्टिक, तो उसका मतलब क्या है, ज़्यादा पिक्सल्स एक पर्टिकुलर इमेज में है तो रियलिज्म हमें उसका दिखता है, ठीक है। और उसको हम एक्चुअल में रेजोल्यूशन बोलते हैं, ठीक है। रेजोल्यूशन मतलब द पिक्सल काउंट, कितने पिक्सल्स प्रेजेंट है एक इमेज में, उसे हम रेजोल्यूशन से डिपिक्ट करते हैं। अगर मैं बोल रहा हूँ कि ये इमेज मेरी बहुत क्वालिटी की है या फिर फोर के है, तो मतलब इसमें बहुत ज़्यादा पिक्सल्स होंगे। ज़्यादा रियलिस्टिक इमेज का मतलब ज़्यादा रेजोल्यूशन, ठीक है। हम फोर के बोलते हैं तो फोर के का रेजोल्यूशन ज़्यादा होता है, टेन एटी पी बोलते हैं, एच डी बोलते हैं, यू एच डी बोलते हैं, तो उन सबका रेजोल्यूशन डिफरेंट होता है, इसीलिए उनकी क्लैरिटी डिफरेंट होती है। तो resolution is the more familiar word in terms of the number of pixels present in an image. So what is resolution? Resolution is the pixel count of an image, ठीक है। अब इसको हम डिफाइन कैसे करते हैं, जैसे मैं अगर मैं बोलूँ कि ये मेरा लैपटॉप है, ठीक है, यहाँ पर ये इसमें अराउंड वन टेन एटी पिक्सल्स है, ठीक है, इसकी विड्थ में। और इसकी हाइट में कितने पिक्सल्स है, अगर मैं बोलूँ इसकी हाइट में प्रेजेंट है टोटल, ये एग्जांपल ले लेता है, ये ट्वेल्व एटी ले लेता है, ट्वेल्व एटी पिक्सल्स है, एंड ये वन ज़ीरो टू फोर इसकी हाइट में इतने पिक्सल्स हैं। मतलब एक लाइन अगर मैं लूँगा, ओके, तो उसमें इतने पिक्सल्स है। पर टोटल नंबर ऑफ पिक्सल्स क्या हो गया फिर, twelve eighty into one zero two four. तो ये twelve eighty into ten twenty four क्या है, नंबर ऑफ पिक्सल्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, मतलब रेजोल्यूशन को रिप्रेजेंट कर रहा है। ओके, ये एक फॉर्मेट है, इसे हम विड्थ इंटू हाइट के फॉर्मेट में लिखते हैं। याद रखना पहले होती है विड्थ, उसके बाद होती है हाइट। ओके, अब आपने एक टर्म सुनी होगी मेगापिक्सल्स, ठीक है। हम कैमरास के बारे में बात करते हैं, हम मेगापिक्सल यूज़ करते हैं, और मेगापिक्सल इज नथिंग बट वही चीज़ है, number of pixel but at a larger scale. तो हम उसे मिलियंस में डिफाइन करते हैं कि फाइव मेगापिक्सल मतलब फाइव मिलियन पिक्सल्स, मतलब five fifty lakhs pixel. Okay, fifty lakh pixels मतलब five mega pixels. Okay, one mega pixel is an equivalent to one million pixels. इसको हम लोग अगर एक कैमरा भी बोल रहे हैं कि फाइव मेगा पिक्सल का कैमरा है, तो उसका मतलब क्या हो गया, उसमें फाइव मिलियन पिक्सल्स प्रेजेंट है उस कैमरा की एक इमेज में, मतलब हाइट इंटू विड्थ मल्टीप्लाई करने के बाद कितने पिक्सल्स आ रहे हैं, राइट। अब हम देखते हैं पिक्सल वैल्यू। पिक्सल वैल्यू क्या होता है? पिक्सल वैल्यू मतलब देखो एक एक पिक्सल है ना, आप कंप्यूटर में उसको एक वैल्यू असाइन करते हो। मतलब अगर मैं बोलूँ एक पिक्सल के बारे में तो उसकी वैल्यूज रेंज करते हैं two zero to two hundred and fifty five, ठीक है। तो zero to two fifty five के बीच में उसकी कोई वैल्यू होगी, उसके हिसाब से उसकी ब्राइटनेस, उसका कलर, वो सारी चीज़ें उसके हिसाब से होगी, उस वैल्यू के हिसाब से। जैसे ज़ीरो बोलूँ तो zero is refer to as a more of darker side, मतलब एग्जैक्ट ज़ीरो बोले तो वो एकदम परफेक्ट ब्लैक होगा, ठीक है, pitch black. And then two fifty five बोले तो एक, एकदम वाइट, ठीक है। Okay, so the whitest value which you can see is two twenty five जो पिक्सल वैल्यू होगी, और ज़ीरो का मतलब होता है एकदम डार्क, एकदम ब्लैक। ओके, बट हम उसके बीच में बोले तो अगर बीच की कोई वैल्यूज होंगी तो वो ग्रेस टाइप में होंगी, वो सारी चीज़ें होंगी। Okay, so that's about a pixel value. Pixel value क्या डिपेंड कर आ, क्या डिपिक्ट करती है इमेज के बारे में, उसकी ब्राइटनेस, ठीक है, how bright that thing is, और उसके बाद the colour of the pixel. ये सिर्फ इस वैल्यू की रेंज से पता चल जाता है। अगर मैं बोल रहा हूँ टू फिफ्टी फाइव है, उसका मतलब क्या हो गया, वाइट इमेज, वाइट पिक्सल है। तो ये हो गया पिक्सल वैल्यू। अब पिक्सल वैल्यू बेसिकली हम ये जो फॉर्मेट यूज़ कर रहे हैं इसको हम बाइट इमेज फॉर्मेट बोलते हैं, और यही मोस्ट कॉमन पिक्सल का फॉर्मेट है। अब इस बाइट में क्या होता है, एक बाइट, ठीक है, अगर हम एक बाइट के बारे में बात कर रहे हैं तो इसमें एट बिट्स होते हैं, ठीक है, एट क्या होता है, बिट्स होते हैं। ओके, और ये बिट्स क्या रेंज, इनकी रेंज क्या होती है, जैसे मैंने बताया ज़ीरो टू टू ट्वेंटी फाइव। अब ये बेसिकली टू ट्वेंटी फाइव ही क्यों बोल रहे हैं हम, क्योंकि आ, इसके पीछे भी एक डेरिवेशन है, ठीक है। एक बाइट में एट बिट्स होते हैं, ठीक है। अब एट बिट्स में टोटल नंबर ऑफ पॉसिबिलिटीज़ कितना हुआ, देखो एक, एक बाइट जो होता है, एक बिट जो होता है उसमें ऐसा होता है ज़ीरो या तो वन, ठीक है। हमें पता है कि कंप्यूटर की लैंग्वेज क्या है, ज़ीरो और one. Computer only understands these two things, zero and one. तो एक बिट जो होता है, तो एक जो बिट होता है उस बिट में क्या होता है, ज़ीरो होता है या तो वन, इन दोनों में से कोई भी एक वैल्यू होती है। अब ये ज़ीरो वन ज़ीरो वन ऐसे एट टाइम्स, ठीक है, zero one zero one eight different combinations, ठीक है। जैसे अगर मैं टू आ, दो बाइट लूँ, दो बिट्स लूँ, सॉरी, ज़ीरो वन इसमें, ज़ीरो या तो वन इसमें, तो इसमें zero zero one one zero one one zero, ऐसे चार पॉसिबिलिटीज़ हो गए। मतलब अगर दो बिट्स दो बिट्स है तो उसमें कितनी पॉसिबिलिटीज़ हो गई, two to the power of two. One bit है तो उसमें two to the power of one, मतलब दो ही पॉसिबिलिटी, ज़ीरो या फिर वन। और अगर आठ बिट्स हो तो उसमें कितनी पॉसिबिलिटीज़ हो गई, two to the power of eight, जो कि आता है टू हंड्रेड एंड फिफ्टी सिक्स। अब टू फिफ्टी सिक्स, इस पर आप अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो बिल्कुल टेंशन मत लो, इतना डिटेल में कोई नहीं जाएगा, जस्ट हम चीज़ को अंडरस्टैंड करना चाहते हैं। मैं नहीं चाहता कि आप कोई भी चीज़ यहाँ पर मिस आउट करो, ठीक है। एक बार में नहीं समझ में आ रहा तो दो बार में समझ में आ जाएगा, और बाद में कहीं ना कहीं तो ये काम आ ही जाएगा। हम बेसिकली एग्जाम के पर्पज़ से पढ़ रहे हैं, बट वो चीज़ों को, जो चीज़ लिखी हुई है ना यहाँ पर, उस चीज़ के पीछे का रीज़न भी हम जान रहे हैं, इसलिए थोड़ा सा डीप में जा रहा हूँ। एक बिट में दो वैल्यू, ज़ीरो या तो वन, दो दो बिट्स में क्या हो सकता है, कॉम्बिनेशन कितने पॉसिबल है, two to the power of two, एक बिट में two to the power of one, zero या तो वन, वैसे ही two two to the power of eight हो जाएगा इन एट बिट्स। ओके, तो वन बाइट में कितने कॉम्बिनेशन हो गए, वन बाइट मतलब एट बिट्स, एट बिट्स में टू फिफ्टी सिक्स, तो वन बाइट में भी टू फिफ्टी सिक्स हुआ ना, तो टू फिफ्टी सिक्स कॉम्बिनेशन। पर यहाँ पर तो टू फिफ्टी फाइव दिख रहा है, एग्जैक्टली यहाँ पर टू फिफ्टी फाइव इसलिए दिख रहा है क्योंकि यहाँ पर एक जीरो भी तो इंक्लूड हुआ है, तो जीरो फिर वन फिर टू, ऐसे टू फिफ्टी फाइव तक जाएंगे तो कितना हो गया, टू फिफ्टी सिक्स हो गया ना टोटल। तो ऐसे करके ये चीज़ डिराइव हुई है। Okay, just for understanding purpose मैंने आपको बताया। सो, यहाँ पर पिक्सल वैल्यू के बारे में भी हम समझ चुके हैं। मेन जो याद करने की चीज़ है वो है ज़ीरो के आसपास इसकी ब्लैक या फिर नो कलर भी बोलते हैं, और two twenty two fifty five के आसपास क्या होता है, फुल कलर या फिर white colour. It depicts the brightness and the colour of the pixel. ठीक है, एकदम आसानी से आपके दिमाग में ही जाना चाहिए, कोई टेंशन वाली बात नहीं। Now let's talk about grey scale images. Grey scale images का मतलब, ग्रे स्केल ये जो वर्ड है इसका मतलब it is nothing else, it is black and white. ठीक है, ब्लैक एंड वाइट इमेजेस को हम ग्रे स्केल इमेजेस बोलते हैं। अब एक जो कलर होता है ग्रे, वो बनता कैसे है? Grey colour is made by combination of three primary colours at equal brightness levels. This is a very important point. Okay, grey colour is formed by combination of three equal shade, three equal brightness levels of green, blue and red. The primary colours क्या होता है? तीन प्राइमरी कलर्स होते हैं, आर, जी और बी। इन तीनों को इक्वल ब्राइटनेस लेवल पे, ठीक है, इक्वल ब्राइटनेस इनकी ना, कोई डार्क नहीं होना चाहिए, कोई ज़्यादा लाइट नहीं होना चाहिए, तीनों सेम ब्राइटनेस लेवल पे अगर हम मिक्स करेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा, ग्रे कलर मिल जाएगा, ठीक है। This is the concept of grey images. Pixel value zero मतलब ब्लैक, पिक्सल वैल्यू 255 मतलब white, okay, lightest shade white होगा उसमें और डार्केस्ट शेड ब्लैक होगा, ठीक है। Let's move on to the RBG images. Okay, RGB image की अगर हम बात करते हैं तो वो कलर्ड इमेजेस के कॉम्बिनेशन बनाने के लिए होता है। हम हमारे पास जितने भी कलर्स पूरे वर्ल्ड में या फिर आपने कहीं भी देखा होगा वो इन ही तीन कलर्स का कॉम्बिनेशन है, रेड, ग्रीन एंड ब्लू, ठीक है। Every colour which we see around us is a combination of these three colours. उनको डिफरेंट इंटेंसिटी पे हम ज्वाइन करते हैं तो हमको अलग अलग कलर्स मिलता है। सो अब ये कुछ क्वेश्चन हैं, इनका आंसर करता है और आप ट्राई करना खुद आंसर करने का। What is the output of the colour when you put R equals to G equals to B? मतलब ये तीनों अगर 25 वैल्यू, टू ट्वेंटी, 255 वैल्यूज डाल दिया तो हमको क्या मिलेगा। अच्छा, एक और चीज़ इसके बारे में बताता हूँ। हम कोई भी इमेज देखते हैं ना तो वो कॉम्बिनेशन होता है तीन कलर्स का, है ना, मैंने बताया अभी। तो उन तीनों की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज होती है 0 टू 225, ठीक है। तो इसलिए बोल रहे हैं कि R equals to G equals to B equals to two two fifty five, okay. उसका मतलब यही हुआ कि तीनों की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज है, उनको कंबाइन करना है। तो यहाँ पर क्या होगा, 255 मतलब तीनों को वाइट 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 कर दिया, और white plus white plus white अगर हम ऐड करेंगे तो क्या मिल जाएगा, अगेन वाइट ही मिलेगा, राइट। तीनों को अगर ब्लैक कर देंगे 0 0 0 तो अगेन हमको क्या मिलेगा, ब्लैक मिलेगा। यहाँ पर आज भी इमेज हमने देख लिया कि कैसे बनती है, बट वो स्टोर कैसे होती है, कंप्यूटर अपने आप में स्टोर कैसे करता है। तो वो स्टोर करने के लिए हमारे पास डिफरेंट चैनल्स होते हैं। ये तीन डिफरेंट चैनल्स होते हैं, ठीक है, जिनमें इमेज स्टोर होती है। एक इमेज में तीन डिफरेंट चीज़ें स्टोर होती है, एक ही इमेज में ऐसे तीन डिफरेंट चैनल्स के थ्रू एक इमेज सेव होती है, जैसे एक आर, एक जी, एक बी। एक्चुअल में इमेज इस इस फॉर्मेट में सेव होती है जो आपको राइट में दिख रहा है ना, this is the way image is saved. पर ये कलर्ड में कैसे आ जाती है? ये कलर्ड में इसलिए आ जाती है क्योंकि ग्रे स्केल इमेज होता है, वो सारे पिक्सल्स, ये तीनों इमेज के जो पिक्सल्स हम जब ऐड करेंगे ना तब हमें एक्चुअल में ये पिक्सल मिलेगा, ठीक है। तो ये सारे कॉम्बिनेशन ऑफ पिक्सल्स है जिनको हम ऐड करने के बाद हमें ये पिक्सल मिल जाता है। एक्चुअल में इमेजेस जो होती है वो ऐसे सेव होती हैं। एक रेड पिक्सल की वैल्यू होगी, ग्रीन पिक्सल्स की वैल्यू होगी, ब्लू पिक्सल्स की वैल्यू होगी, और उनको किस इंटेंसिटी पे ऐड किया होगा उसके हिसाब से एक इमेज, पर्टिकुलर इमेज फॉर्म होती है, राइट। यहाँ पर गिवन है थ्योरी इसका कि ये channel, there three channels, red, green and blue, ठीक है, उनकी डिफरेंट कलर इंटेंसिटीज होती है जिसके हिसाब से उन्हें ऐड करते हो हमें पर्टिकुलर एक इमेज मिलती है। When stored in the memory the image looks grey scale, but when combined these RGB values form the color of each pixel. Each pixel in the RGB image has three values to form the complete color. तो इसके बाद हमारा पूरा चैप्टर हो जाता है कंप्लीट। अब इसके क्वेश्चंस वगैरह करना है तो मैराथन सेशंस मैं इंक्लूड करूंगा, उसके अंदर ये होगा, और वन शॉट इंक्लूड करूंगा जिसके अंदर ये सारी चीज़ें रिवाइज करवाऊंगा जल्दी से, ठीक है। जितने भी चैप्टर्स है अपने पूरे जल्दी से रिवाइज होंगे, तो उसमें ऐसा नहीं कि इतना डिटेल में इसमें गया, जल्दी से चैप्टर ऑलमोस्ट फिफ्टीन मिनट्स में ये चैप्टर कंप्लीट करूंगा ऐसा।
अगर आपको मुझे पर्सनल कोई डाउट पूछना है तो आप टेलीग्राम पे आके ज्वाइन कर सकते हो, T dot me slash A aiforkids, directly मैं लिंक पे प्रोवाइड कर दूंगा। और तुम्हारे एग्जाम्स पास में है, ठीक है, बढ़िया से पढ़ो, ऐसा नहीं होना चाहिए रात को नींद का झोंका तुम्हें ऐसे ले गया, जीनियस हूँ मैं सोचकर मैं फिर से सो गया। <laughs> ये बात नहीं होनी चाहिए तुम्हारे साथ, ठीक है। बढ़िया से पढ़ाई करो, all the best for everything you are doing, keep studying hard.